नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि बिना मात्रा के शब्दों को या बिना मात्रा के नाम को हम किस तरह से लिखते हैं इंग्लिश में। इस वीडियो के बाद मैं आपको बताऊंगा कि मात्रा वाले शब्द या मात्रा वाले नाम इंग्लिश में किस तरह से लिखते हैं। तो सबसे पहले मैं ये ऊपर यहाँ पर मैंने आ आ ई किस तरह से इंग्लिश में लिखते हैं उसको इंग्लिश में, जैसे कि आ को इंग्लिश में डबल ए कहते हैं, ई को इंग्लिश में आई कहते हैं। ये सिर्फ रेफरेंस के लिए लिख रखा है यहाँ पर। और इसके बारे में मैंने वीडियो भी बनाया हुआ है, पिछले मेरे वीडियो देखेंगे आप तो आपको पता चलेगा कि ये किस तरह से इसको क्या-क्या, जैसे च को किस अक्षर को इंग्लिश में क्या लिखा जाता है। जैसे कि क को के ए लिखा जाता है, ख को के एच ए लिखा जाता है, ओ की मात्रा है तो ओ लिखा जाता है, ई है तो डबल ई लिखा जाता है, इस तरह से लिखा जाता है। तो आए दोस्तों शुरुआत करते हैं। मैंने यहाँ पर कुछ बिना मात्रा के शब्दों को लिख करके रखा हुआ है। अब इन शब्दों को मैं इंग्लिश में लिखूंगा और इससे पहले मैं ये मान लेता हूँ कि आप लोगों को हिंदी में नाम लिखना आता है और हिंदी को भली भांति आप पढ़ पाते हैं और उसमें अच्छी तरह से आप नाम लिख पाते हैं और उसको आपको इंग्लिश में किस तरह से लिखना है वह सीखना चाहते हैं, इसलिए ये वीडियो देख रहे हैं। ओके, तो जैसा कि पहला शब्द ये आप पढ़ पा रहे हैं, कमल लिखा हुआ है मैंने। अब कमल को इंग्लिश में किस तरह से लिखूंगे, तो सबसे पहले मैं इसे अलग कर देता हूँ। तो ये हुआ क म ल। तो अगर आप मेरे पिछले वीडियोस को देखेंगे तो उसमें मैंने बताया हुआ है कि क को इंग्लिश में के ए लिखते हैं और इसी वजह से मैंने ऊपर भी लिख रखा है कि जैसे क को इंग्लिश में के ए लिखते हैं। ख सॉरी म को इंग्लिश में एम ए लिखते हैं, ठीक है, और ल को इंग्लिश में एल ए लिखते हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, जब हम इंग्लिश में जब हम नाम लिखते हैं तो लास्ट में ए नहीं लिखते हैं। इसका कारण मैं थोड़ी देर में बताता हूँ आपको। तो इसका स्पेलिंग बनेगा के ए एम ए एल, ठीक है। अब ल को जैसा कि मैंने ऊपर आपको यहाँ पर दिखाया है कि ल को इंग्लिश में एल ए लिखते हैं और यहाँ पर मैंने ए नहीं लगाया है पीछे। तो इसका कारण काफ़ी सारे जनों ने हमसे पूछा भी है, तो अब हम आपको बताते हैं, ध्यान से सुनिएगा।
देखिए, अगर आप कमल बोलते हैं तो किस तरह से बोलते हैं इस पर जरा गौर फरमाइएगा। जैसे कि मैं कहता हूँ क म ल, क शब्द अक्षर के बाद में अ निकलता है। देखिए क म ल, ल के पीछे अ नहीं निकलता है। क म ल, कमल। अगर आप जल्दी से भी बोलेंगे तब भी आप ल के पीछे कोई अ मुंह से उच्चारण निकलता ही नहीं है। देखिए कमल, आप खुद से भी बोल करके आप देख सकते हैं। जैसे कि बस को अगर लेंगे आप तो ब के पीछे अ निकलेगा, बस। द म न, न के पीछे जो है वो अ का शब्द, अ का उच्चारण जो है वो नहीं निकलता है। तो जैसा हम बोलते हैं कमल, कमल, तो क, क म के पीछे तो अ निकलता है लेकिन ल के पीछे नहीं निकलता है। तो इस वजह से इंग्लिश में जब हम नाम लिखते हैं और अंत के अक्षर में अगर कोई मात्रा नहीं है तो हम ए भी उसके पीछे नहीं लगाएंगे। अगर मात्रा है तो हम लगाएंगे, जैसे कि कमली लिखा हुआ है तो आई की मात्रा वो आएगा। मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे, मात्राओं के बारे में मैं बताऊंगा, लेकिन इस वीडियो के लिए खाली आप इतना समझिए कि लास्ट का अक्षर जो लिखा रहता है उसके पीछे हम ए नहीं लगाते हैं। उसका कारण सिर्फ इतना है कि जब हम उच्चारण करते हैं तब भी हमारे मुंह से अ नहीं निकलता है। अगर आप फिर से एक बार बताता हूं मैं कि क म ल, ल जो निकलता है उसके पीछे अ नहीं होता है, क के पीछे अ निकलता है, म के पीछे अ निकलता है। यही कारण है कि लास्ट में हम ए नहीं लगाते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अब दूसरा शब्द मैं लिखता हूँ ब स, तो बी का बनता है, ब का बनता है बी ए और स का बनता है एस। वैसे तो अगर आप ऊपर देखेंगे तो स का बनेगा एस ए, लेकिन हम एस ए ये रहा, तो हम इसके अंदर ए नहीं लगाएंगे। रीजन, कारण सिर्फ वही है कि भाई पीछे बस स के पीछे अ नहीं निकला, इसकी वजह से। ठीक है, दमन, दमन का अगर हम इंग्लिश करते हैं तो D D A M A N, न के पीछे अ नहीं लगेगा क्योंकि ए जो है वो सिर्फ आन, आने वाले पहले वाले शब्दों के पीछे लगता है। तो D A M A N दमन का इंग्लिश नाम हो गया। हल हल को हम इंग्लिश में लिखेंगे कैसे? एच ए एल। अगर आपको ह के बारे में देखना है तो ह के बारे में यहाँ पर देख सकते हैं कि एच ए लिखा हुआ है। ल ल के पीछे ए नहीं लगाएंगे हम क्योंकि ये लास्ट वाला अक्षर है। ठीक है दोस्तों, अब एन ए एल नल। ठीक है दोस्तों, एन ए एल इस तरह से। कलश का इंग्लिश क्या होगा? अब मेरे ख्याल से आप लोगों को आ गया होगा। अब आप मन में सोचिए कि क ल स को इंग्लिश में कैसे लिखेंगे। ओके दोस्तों, आपने मेरे ख्याल से अपने पेन पेपर में लिख लिया होगा। अब मैं आपको यहाँ पर लिख करके बताता हूँ, आप कंपेयर कर लीजिए कि वो सही है या गलत है। तो क ल स कलश, के ए एल ए स एस। ठीक है दोस्तों, बहुत ही आसान है ये, कोई मुश्किल नहीं है। फल, फल को P H A, P H A का मतलब होता है फ, जैसा कि आप यहाँ पर ऊपर देख पाएंगे, यहाँ पर मैंने लिख करके रखा है पी एच ए, ये रहा। ठीक है, और ल को एल, पीछे सबसे लास्ट वाला अक्षर है इसलिए हम ए नहीं लगाएंगे इसके पीछे। ठीक है दोस्तों, कब, कब का क्या होगा? तो क को अलग करेंगे तो के ए बनता है और ब का बी बनता है, तो के ए बी इसका स्पेलिंग हो गया। तो दोस्तों, मैंने आज आपको बताया कि मात्रा बिना के शब्दों को हम इंग्लिश में किस तरह से लिखते हैं। उसी तरह से मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में, अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मात्रा के साथ इंग्लिश में नाम को किस तरह से लिखते हैं। और हाँ दोस्तों, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद दोस्तों।